Welcome back everyone, welcome to civil services study. UPSC civil services के लिए टेस्ट नंबर 437 लगाते हैं, इंपॉर्टेंट होंगे प्रश्न। फोकस करेंगे इंडियन पॉलिटी, भारतीय राज्य व्यवस्था के प्रश्नों पर। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। एक प्रश्न को पढ़ने के बाद तीन से चार सेकंड का टाइम मिलेगा, सोचिएगा कि आंसर क्या होगा। तो जो प्रेसिडेंट से संबंधित प्रश्न चल रहे थे, राष्ट्रपति से संबंधित, उसके अपने कितने दो पार्ट हो गए थे ना, ये उसका तीसरा पार्ट है। चलिए क्वेश्चन नंबर वन पर आ जाइए। निम्नलिखित में से कौन सा एक कार्यपालिका का न्यायिक कार्य है? राष्ट्रपति पर महाभियोग लगाना, विधेयकों को पास करना और विधायी विशेषाधिकारों का संरक्षण करना और उन व्यक्तियों को दंड से निलंबन दिलाना जिन्हें मृत्युदंड की सज़ा अधिनिर्णित की गई हो। देखिए, बात यहाँ पर हो रही है कार्यपालिका की, और कार्यपालिका के सभी कार्य किससे चलते हैं? भारत के राष्ट्रपति से चलते हैं। तो राष्ट्रपति पर महाभियोग लगाना ये एक अर्ध न्यायिक कार्य है, न्यायिक कार्य नहीं है, गलत है ये वाला। विधेयकों को पास करना ये एक विधायी कार्य है, और विधायी विशेषाधिकारों का संरक्षण करना ये भी न्यायिक कार्य नहीं है। यहाँ पर न्यायिक कार्य होगा उन व्यक्तियों को दंड से निलंबन दिलाना जिन्हें मृत्युदंड की सज़ा अधिनिर्णित की गई हो। और कौन करता है ऐसा? राष्ट्रपति करता है। और कौन सा अनुच्छेद है वो? अनुच्छेद 72। तो देखिए, भारत का, भारतीय संविधान का अनुच्छेद 72 राष्ट्रपति को क्षमादान की शक्ति प्रदान करता है। यह राष्ट्रपति की क्या है? न्यायिक शक्ति है। और विधेयकों को स्वीकृति प्रदान करना राष्ट्रपति की विधायी शक्ति है। और संविधान के अनुच्छेद 61 में राष्ट्रपति पर महाभियोग चलाया जाता है और यह संसद की जो है वो अर्धन्यायिक शक्ति है। तो बात कार्यपालिका की न्यायिक कार्य की थी यहाँ पर, एक तरह से इनडायरेक्टली राष्ट्रपति के बारे में था ये प्रश्न। तो क्वेश्चन नंबर टू पर आ जाइए। निम्नलिखित में से कौन सा कथन जो है वो सत्य है, सही है? पहला स्टेटमेंट है, भारत का संविधान राष्ट्रपति को संवैधानिक और नाममात्र अधिकार प्रदान करता है। भारत का संविधान राष्ट्रपति को औपचारिक और विधिक अधिकार प्रदान करता है, ये दोनों के दोनों सही हैं। या फिर डी है, भारत का राष्ट्रपति, भारत का संविधान राष्ट्रपति को संवैधानिक और वास्तविक अधिकार प्रदान करता है। देखिए, मैं पहले ही बता चुका हूँ कि कार्यपालिका के सभी जो कार्य हैं वो राष्ट्रपति से चलते हैं, लेकिन इतना होने के बावजूद भी जो भारत का राष्ट्रपति है वो क्या है, नाम मात्र का प्रधान है केवल। जो वास्तविक प्रधान है, जो रियल हेड है, वो है मंत्रिपरिषद। और मंत्रिपरिषद का हेड कौन है? पीएम, यानी प्रधानमंत्री। और वो आप देख भी रहे होगे वर्तमान में। तो पहला वाला स्टेटमेंट जो है वो करेक्ट है, क्योंकि भारत के राष्ट्रपति के पास संवैधानिक शक्तियाँ तो हैं और नाम मात्र का अधिकार है उसके पास, और वास्तविक तो है नहीं वो, तो इसलिए कटेगा ये वाला डी हट जाएगा यहाँ। औपचारिक है, कानूनी अधिकार भी है उसके पास, तो करेक्ट है, उसके पास कानूनी अधिकार है, नाम मात्र का तो मुखिया है ही वो, और संवैधानिक अधिकार है, औपचारिक अधिकार है। तो एक और दो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, वास्तविक तो प्रधानमंत्री है।
तो देखिए, भारत का संविधान राष्ट्रपति को संवैधानिक और नाममात्र तथा औपचारिक और विधिक अधिकार प्रदान करता है। भारतीय संविधान के अनुच्छेद 53 फर्स्ट यह प्रावधान करता है कि संघ की कार्यपालिका शक्ति राष्ट्रपति में निहित होगी और वह इसका प्रयोग स्वयं या अपने अधीनस्थ अधिकारियों के द्वारा करेगा। संविधान के अनुच्छेद 77 का क्लॉज वन में उपबंध है कि भारत सरकार की कार्यपालिका के समस्त कार्य राष्ट्रपति के नाम से किए जाएंगे। यह प्रश्न, ये लाइन यूपीएससी सिविल सेवा में पूछी भी हुई है कई बार। किंतु कार्यपालिका शक्ति का वास्तविक प्रयोग जो है मंत्रिपरिषद द्वारा किया जाएगा और मंत्रिपरिषद का हेड कौन है? पीएम। तो वास्तविक शक्ति किसमें हो गई? प्रधानमंत्री में। और नाम मात्र का मुखिया नॉमिनल हेड कौन हो गया? प्रेसिडेंट। संविधान के अनुच्छेद 74 फर्स्ट में उपबंध है कि राष्ट्रपति मंत्रिपरिषद की सलाह पर कार्य करेगा। ये जो है ना अनुच्छेद, ये यही ही रोक देता है सब कुछ। 71, 74 फर्स्ट, मंत्रिपरिषद सलाह देगी तभी कार्य करेंगे, वरना नहीं करेंगे, मतलब अधिकतर। क्वेश्चन नंबर थ्री पर आ जाइए। निम्नलिखित कथनों में से कौन सा जो है वो सत्य है, सही है? पहला स्टेटमेंट है, संविधान के अनुच्छेद 110 फोर में उपबंध है कि अनुच्छेद 111 के अधीन धन विधेयक राष्ट्रपति के समक्ष प्रस्तुत किया जाएगा। कोई विधेयक धन विधेयक है या नहीं, इसका निर्णय राष्ट्रपति द्वारा किया जाएगा। कोई विधेयक धन विधेयक है या नहीं, इसका निर्णय लोकसभा अध्यक्ष द्वारा किया जाएगा। अब इनमें से तो पक्का है कि एक ही सही होना है, और पहला वाला करेक्ट हो गया, ये वाला इनकरेक्ट हो गया, तो इसका आंसर हो जाएगा क्या? ए करेक्ट हो गया, सी करेक्ट हो गया, तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, एक और सी दोनों। तो कोई विधेयक धन विधेयक है या नहीं, इसका निर्णय करते हैं कौन? स्पीकर, लोकसभा का अध्यक्ष, राष्ट्रपति नहीं। तो संविधान के अनुच्छेद 110(4 में उपबंध है कि अनुच्छेद 111 के अधीन धन विधेयक राष्ट्रपति के समक्ष प्रस्तुत किया जाएगा, जिस पर लोकसभा के अध्यक्ष का हस्ताक्षर होगा कि वह धन विधेयक है या नहीं। बहुत बार पूछी है PCS की परीक्षाओं में ये वाली लाइन। क्वेश्चन नंबर फोर पर आ जाइए। निम्नलिखित कथनों पर विचार करना। दो स्टेटमेंट है यहाँ पर, बताना कि इनमें से कौन सा करेक्ट है। पहला स्टेटमेंट है, भारत का राष्ट्रपति संसद का भाग है। बिल्कुल भाग है। संसद के तीन अंग हैं, लोकसभा, राज्यसभा और राष्ट्रपति। लोकसभा, राज्यसभा और राष्ट्रपति, प्रेसिडेंट। ये बिल बनाएगा, फिर इसमें जाएगा, या पहले ये बनाए फिर इसमें जाएगा, आपस में स्वीकृति देंगे, उसके बाद इनके पास आएगा, इन्होंने मोहर लगा दी तो कानून बन जाएगा, वरना गया। तो देखिए करेक्ट है पहला स्टेटमेंट। दूसरा स्टेटमेंट क्या है? संसद द्वारा पारित विधेयक राष्ट्रपति की स्वीकृति के बिना कानून नहीं बन सकते। बिल्कुल बिल्कुल नहीं बन सकते। तो दोनों के दोनों करेक्ट हैं, सी है इसका आंसर। तो देखिए संविधान के अनुच्छेद 79 में उपबंध है कि भारत की संसद लोकसभा, राज्यसभा और राष्ट्रपति से मिलकर बनेगी। क्वेश्चन नंबर फाइव पर आ जाइए। भारत का राष्ट्रपति निम्नलिखित में से कौन सी या से सिफारिशें प्रतिवेदनों को संसद के समक्ष प्रस्तुत करता है, यानी संसद के पटल पर रखवाता है? क्या क्या रखता है? केंद्र वित्त आयोग की सिफारिशें, राष्ट्रीय अनुसूचित जनजाति आयोग, संघ लोक सेवा आयोग, नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक, लोक लेखा समिति।
देखिए बिल्कुल जो अधिकतर जितने भी संवैधानिक निकाय हैं, कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडी हैं, वो अपनी सालाना रिपोर्ट या मासिक, मासिक तो नहीं, काफ़ी जल्दी हो गई मासिक, छः मासिक, द्विवार्षिक, वार्षिक रहती है अधिकतर, वो राष्ट्रपति को प्रस्तुत करते हैं और राष्ट्रपति जो है संसद के समक्ष प्रस्तुत करते हैं उसको। तो केंद्रीय वित्त आयोग की रिपोर्ट है, राष्ट्रीय अनुसूचित जाति की रिपोर्ट, जनजाति की रिपोर्ट, संघ लोक सेवा आयोग यानी यूपीएससी, नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक सीएजी की भी रिपोर्ट, लोक लेखा समिति की नहीं, क्योंकि लोक लेखा समिति अपनी रिपोर्ट लोकसभा स्पीकर को देती है। तो पाँच को एलिमिनेट करके इसका आंसर लगा दो वन टू फोर, कहीं है क्या one two four, one two three four, one two three four, C है इसका आंसर। तो लोक लेखा समिति के प्रतिवेदन को राष्ट्रपति संसद के पटल पर नहीं रखवाते, लोक लेखा समिति अपनी रिपोर्ट जो है वो लोकसभा के अध्यक्ष को सौंपती है। क्वेश्चन नंबर सिक्स पर आ जाइए। भारत के राष्ट्रपति विभिन्न क्षेत्रों में राज्यसभा के लिए जो है बारह सदस्यों का मनोनयन करते हैं, उनको मनोनीत करते हैं, नॉमिनेट करते हैं। पता होगा आपको, बारह की गिनती तो पता है ना, ये पूछ ली जाती है। और लोकसभा में कितने करते हैं? लोकसभा में दो करते हैं, दो एंग्लो इंडियन, राज्यसभा में बारह। अब ये जो बारह वो चुनते हैं तो कौन कौन से क्षेत्र से चुनते हैं वो? समाज सेवा, विज्ञान, अर्थशास्त्र, सहकारी आंदोलन या साहित्य। मोस्ट इंपॉर्टेंट है प्रश्न, उत्तर बताइए इसका क्या है। देखिए समाज सेवा के होते हैं, विज्ञान के होते हैं, अर्थशास्त्र के नहीं होते, सहकारी आंदोलन के नहीं होते, साहित्य के होते हैं। तो one two five, one two five, one two five, option number B. तो देखिए संविधान के अनुच्छेद अस्सी वन में उपबंध है कि राष्ट्रपति बारह सदस्यों को अनुच्छेद अस्सी तीन के तहत राज्यसभा के लिए मनोनीत करेंगे और इसमें शामिल जो क्षेत्र हैं वो कला का क्षेत्र, साहित्य का क्षेत्र, विज्ञान और समाज सेवा, पांच क्षेत्र। सहकारी आंदोलन के क्षेत्र में राष्ट्रपति नहीं बल्कि राज्य के राज्यपाल विधान परिषद के लिए मनोनीत करते हैं। स्टेट में चलता है, याद रखिएगा। देखिए वर्तमान में राज्यसभा में राष्ट्रपति द्वारा मनोनीत करने के संबंध में बदलाव किया गया है। इसी आधार पर क्रिकेट खिलाड़ी सचिन तेंदुलकर को राज्यसभा के लिए मनोनीत किया गया। तो सचिन तेंदुलकर का जो मनोनयन हुआ इन बारह में, तो क्रिकेट से हुआ। तो अभी तक देखिए कला था, साहित्य था, विज्ञान था, समाज सेवा था और आ गया है इसमें खेल भी। लेकिन कला एक तरह से, क्रिकेट भी तो एक कला ही है ना, खेल एक कला है। चलिए इस चीज़ को याद रखिएगा आप। बाकी आपको याद रखना है कला, साहित्य, विज्ञान और समाज सेवा। और सहकारी आंदोलन को हटा देना, क्योंकि सहकारी आंदोलन जो है वो राज्यपाल करते हैं स्टेट लेवल पर।
आ जाइए क्वेश्चन नंबर सेवन पर। भारत के राष्ट्रपति के संदर्भ में निम्न कथनों पर विचार करना। तीन तीन स्टेटमेंट है, बताना कि इनमें से कौन सा करेक्ट है। पहला स्टेटमेंट है, जो राष्ट्रपति होते हैं ना, वो लोकसभा या राज्यसभा या दोनों सदनों को विघटित कर सकता है। राष्ट्रपति लोकसभा या राज्यसभा या दोनों सदनों का सत्रावसान कर सकता है। राष्ट्रपति संसद की बैठक को कुछ घंटे के लिए, कुछ दिनों के लिए, कुछ सप्ताह के लिए या अनिश्चित काल के लिए स्थगित कर सकता है। बताइए कौन सा करेक्ट है। यहाँ विघटन का अलग मतलब है, सत्रावसान का अलग मतलब है। अगर एक चीज़ और होती है स्थगन, उसका अलग मतलब होता है। देखिए पहली बात तो राज्यसभा एक स्थायी सदन है, उसका विघटन नहीं हो सकता, तो ये तो पहले से ही एलिमिनेट हो जाएगा। राष्ट्रपति लोकसभा को विघटित कर सकते हैं, राज्यसभा को नहीं, क्योंकि राज्यसभा तो एक स्थायी सदन है ना, उसके दो तिहाई सदस्य प्रत्येक दो वर्ष में जो है सेवानिवृत्त होते हैं। दो तिहाई है, एक तिहाई है, देखिए फिलहाल पहला कटेगा। और दूसरा स्टेटमेंट है राष्ट्रपति लोकसभा या राज्यसभा या दोनों सदनों को सत्रावसान कर सकते हैं, ये वाला सही है। सत्रावसान कर सकते हैं लेकिन विघटन नहीं कर सकते। विघटन करेंगे खाली लोकसभा का, राज्यसभा तो स्थायी सदन है। और तीसरा वाला स्टेटमेंट है राष्ट्रपति संसद की बैठक को कुछ घंटे, कुछ दिन, कुछ सप्ताह या अनिश्चित काल के लिए स्थगित कर सकते हैं, ये भी गलत है। ये राष्ट्रपति के पास पावर नहीं है स्थगित। देखिए आ गया ना वो स्थगन शब्द। स्थगित का मतलब क्या है, मान लीजिए ये हमारे मेंबर हैं, छः छः सात दस बीस जितने भी हैं, हम में बात हो रही है किसी चीज़ को लेकर, हाँ एक मीटिंग थी आज, चलो इसको हटा दिया, हम किसी और दिन करेंगे इसको, तो ये राष्ट्रपति नहीं करेंगे। ये पता है कौन करता है, लोकसभा का अध्यक्ष करता है और राज्यसभा में राज्यसभा का सभापति करता है। तो याद रखिएगा स्थगन जो करता है लोकसभा का स्पीकर करता है, लोकसभा के लिए करेगा, और राज्यसभा का सभापति राज्यसभा के लिए करेगा। तो गलत है ये वाला स्टेटमेंट, ये दूसरा वाला सही है, और विघटन तो हो नहीं सकता इसलिए गलत है। केवल दो सही है यहाँ पर, सही पूछा है ना, हाँ सी। तो देखिए संविधान के अनुच्छेद पिचासी दो बी में उपबंध है कि राष्ट्रपति केवल लोकसभा का विघटन कर सकता है, राज्यसभा का नहीं, क्योंकि राज्यसभा तो एक स्थायी सदन है ना। अनुच्छेद पिचासी दो एक में उपबंध है कि राष्ट्रपति दोनों सदनों या किसी एक सदन का जो है सत्रावसान कर सकेगा। संसद को स्थगित करने की शक्ति राष्ट्रपति के पास नहीं है, अपितु लोकसभा के मामले में लोकसभा अध्यक्ष करता है और राज्यसभा के मामले में राज्यसभा का सभापति करता है। सदन की बैठक को जो है स्थगित, याद रखिएगा ये चीज़ छोटी छोटी हैं। क्वेश्चन नंबर एट पर आ जाइए। भारत के राष्ट्रपति के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार करना है। पहला स्टेटमेंट है लोकसभा और राज्यसभा की बैठक बुलाना राष्ट्रपति करता है और लोकसभा और राज्यसभा की संयुक्त बैठक भी राष्ट्रपति बुलाता है। लोकसभा और राज्यसभा के संयुक्त अधिवेशन की अध्यक्षता भी राष्ट्रपति करता है। गलत बताना कौन सा इसमें। हर तरह से प्रश्न पूछा जा सकता है, इनका प्रश्नों का वो देखिए आप।
देखिए राष्ट्रपति, भारत के राष्ट्रपति के संदर्भ में पहला वाला स्टेटमेंट सही है। लोकसभा और राज्यसभा की जो बैठक बुला सकता है वो नॉर्मली, और संयुक्त बैठक ही बुला सकता है अगर किसी के ऊपर विवाद है तो, किसी विधेयक के ऊपर विवाद है, लेकिन साधारण विधेयक के मामले में बुलाएगा, याद रखना, धन विधेयक और संविधान संशोधन विधेयक के मामले में नहीं। एक बार बैठक आ जाएगी ना, बैठक बुला लेगा तो उसकी अध्यक्षता लोकसभा स्पीकर करता है, स्वयं नहीं करेगा वो। तो तीसरा वाला गलत है यहाँ पर, ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा इसका उत्तर, याद रखिएगा ये चीज़। तो संविधान के अनुच्छेद 108 में उपबंध है कि राष्ट्रपति कुछ दशाओं में दोनों सदनों का संयुक्त अधिवेशन बुला सकता है, किंतु इसकी अध्यक्षता लोकसभा अध्यक्ष द्वारा की जाती है, न कि राष्ट्रपति के द्वारा। और अनुच्छेद 85 वन में उपबंध है कि राष्ट्रपति समय समय पर संसद के प्रत्येक सदन की बैठक बुला सकता है। तो दो बातें हैं, लोकसभा राज्यसभा की बैठक बुला सकता है सामान्य तौर पर, और संयुक्त बैठक भी बुला सकता है किसी विधेयक के मामले में जो है, यदि कोई लोकसभा राज्यसभा के बीच जो है ठन जाती है तो, लेकिन साधारण विधेयक होना चाहिए वो। अच्छा, एक बार बैठक आ गई तो किसी चीज़ पर जो कानून बनेगा वो कैसे बनेगा? सिंपल मेजोरिटी से बनेगा, लेकिन उपस्थित और मतदान करने वाले सदस्यों के साधारण बहुमत से, याद रखना साधारण बहुमत से। पूछा गया प्रश्न है, विशेष बहुमत अगर लिखा है तो उसको काट देना। उपस्थित और मतदान करने वाले साधारण बहुमत से सदस्यों के, याद रखना। क्वेश्चन नंबर आ जाइए अब नाइन पर, निम्नलिखित में से कौन से सही सुमेलित हैं? संविधान का प्रावधान, दूसरी तरफ है अनुच्छेद, एक तरफ लिखा है संसद में राष्ट्रपति का अभिभाषण मतलब अनुच्छेद छियासी में, और संघ की कार्यपालिका शक्ति का विस्तार अनुच्छेद तिहत्तर में। देखिए दोनों के दोनों सुमेलित हैं, सी है इसका उत्तर। तो संविधान के अनुच्छेद 73 में संघ की कार्यपालिका शक्ति के विस्तार के संबंध में उपबंध है। अनुच्छेद 81 फर्स्ट में उपबंध है कि राष्ट्रपति संसद के किसी एक सदन या एक साथ दोनों सदनों में अभिभाषण कर सकेगा और सदस्यों की उपस्थिति की अपेक्षा कर सकेगा। अनुच्छेद 86 दो में उपबंध है कि राष्ट्रपति संसद के किसी सदन को विधेयक के संबंध में संदेश भेज सकेगा। अंतिम प्रश्न पर आ जाइए। निम्नलिखित सूची एक को सूची दो के साथ सम्मिलित करना है। सूची एक में है अनुच्छेद बहत्तर में संबंधित उपबंध और आगे है उसका अर्थ। देखिए क्षमा है, लघुकरण है, प्रतिहार है, विराम है, ये चीज़ आपको पता होनी चाहिए, इनका मतलब क्या-क्या होता है। अच्छा, दंड के स्वरूप में बदलाव कर कम कर देना, क्या होगा ये? लघुकरण होगा, प्रतिहार होगा, क्षमा होगा या विराम होगा? या फिर दोषी को सभी दंडादेशों, दंडों या निर्हरताओं से मुक्त कर देना, मूल रूप से दी गई सजा को किसी विशेष परिस्थिति में कम कर देना और दंड की प्रकृति बदले बिना उसकी अवधि कम कर देना। क्या मतलब है इसका? दंड की प्रकृति बदले बिना उसकी अवधि कम कर देना। जैसे किसी व्यक्ति को, व्यक्ति विशेष को कठोर कारावास मिला है दो वर्ष का, तो उसको जो है सब कुछ वैसे ही रहेगा, बस दो वर्ष का एक वर्ष कर दिया हमने इस तरह से। तो देखिए, दोषी को सभी दंडादेशों, दंडों और निर्भरताओं से मुक्त कर देना, इसको तो बोलते हैं क्षमा। क्या बोलते हैं इसको? क्षमा। और दंड के स्वरूप में बदलाव कर कम कर देना, इसको बोलते हैं लघुकरण। दंड के स्वरूप में बदलाव कर, जैसे किसी को मृत्यु दंड की सज़ा मिली है तो उसको घटाकर क्या कर दिया, उसको आजीवन कारावास में परिवर्तित कर दिया। दंड की प्रकृति बदले बिना अवधि कम कर देना, उसको बोलते हैं प्रतिहार। और विराम किसको बोलते हैं? मूल रूप से दी गई सज़ा को किसी विशेष परिस्थिति में कम करना, इसको बोलते हैं विराम। तो इस तरह से मिल जाएगा ए का टू बी का फर्स्ट, ए का टू बी का फर्स्ट, तो ए का टू बी का फर्स्ट दो में है, ए का टू बी का फर्स्ट, ए का टू बी का फर्स्ट, सी का फोर और डी का होगा थ्री। ए का टू बी का फर्स्ट, सी का फोर, डी का होगा थ्री, ए का टू बी का फर्स्ट, सी का फोर, डी का होगा थ्री, तो सी हो जाएगा इसका उत्तर। तो देखिए, भारतीय संविधान के अनुच्छेद 72 में राष्ट्रपति को क्षमादान की शक्ति का प्रावधान है और यह राष्ट्रपति की कैसी शक्ति है? न्यायिक शक्ति है, याद रखिएगा, न्यायिक शक्ति। अब बात करें क्षमा की, तो क्षमा में देखिए दोषी को सभी दंडों, दंड, दंडादेशों और निर्भरताओं से पूर्णतः मुक्ति मिल जाती है। बात करें लघुकरण की, तो दंड के स्वरूप को बदलकर कम कर दिया जाता है लघुकरण में, जैसे कि मृत्यु दंड का लघुकरण करके कठोर कारावास में परिवर्तित कर देना। बात करें परिहार की, परिहार में क्या होता है? परिहार प्रतिहार एक ही बात है। देखिए, बात करें परिहार की, दंड की प्रकृति में कमी किए बिना उसकी अवधि जो है कम कर दी जाती है, जैसे कि एक वर्ष के कठोर कारावास को छः माह के कठोर कारावास में बदल दिया जाना, या फिर दस वर्ष के पाँच वर्ष कर दिया जाना, दो वर्ष का एक वर्ष कर दिया जाना। अब बात करते हैं विराम की। विराम दोषी को मूल रूप से दी गई सज़ा को किसी विशेष परिस्थिति में कम करना, वो विशेष परिस्थिति जैसे कि जो कैदी महिला है, तो महिला अपराधी अगर गर्भावस्था के दौरान ऐसा होता है। बात करें प्रतिलंबन की, तो प्रतिलंबन में किसी दंड पर अस्थायी रोक लगा दी जाती है, विशेषकर मृत्युदंड में। अस्थायी मतलब कुछ समय के लिए, दो महीने, तीन महीने, छः महीने, साल भर, लेकिन अस्थायी। चलिए, स्थायी नहीं, अस्थायी। तो ये है, ये आपको पता होना चाहिए। यूपीएससी सिविल सेवा की तैयारी कर रहे हो तब भी और ना कर रहे हो तब भी। सेवेंटी टू में प्रावधान है ये, और राष्ट्रपति को क्षमादान करने की शक्ति है अनुच्छेद सेवेंटी टू में, और न्यायिक शक्ति है ये। तो ये था राष्ट्रपति से संबंधित प्रश्नों का पार्ट थर्ड। एक पार्ट और आएगा तब जाके कंप्लीट होंगे प्रश्न। और इन चार पार्टों को जैसे ही आप कर लेंगे अच्छे से दो तीन बार रिवीजन, तो राष्ट्रपति से संबंधित प्रश्न हमको नहीं लगता कि कोई गलत कर पाओगे आप किसी भी परीक्षा में बैठकर। धन्यवाद।